नंद राज गौधान गौशाला लोकोडिया भागवत कथा जियां खबरे मद्वतेस को जंज लेके खाचरो थाना अंतरगत गाउन लोकोडिया गौशाला में चल रही स्रीमत भागवत कथा हर वेक्ति गौश सेवा को धर्म समझ ले तो गौशाला की आवसकता ही नहीं लोकोडिया सब्तदि उसी भागवत कथा आजन खाचरो समीप नंद राज गौश अला लोकोडिया भागवत कथा का आजन किया जा रहा है आपको बता देगी खाचरो छेतर में दूसरी सबसे बड़ी गौश अला स्तापित है जहां पर वर्सों से गौव माता की सेवा का और स चेतर की जनता को मिल रहा है और यहां पर प्रती वर्स कथा का आजन किया जा रहा है जिसमें बड़ी संख्या में कथा सुनने के लिए आजपास की जनता एकत्र होती है इस वर्स भी साथ दिनों तक भागवत कथा का आजन किया जा रहा है कथा का वाचन सूसरी वर्सा गरदरा कथा का वाचन किया जा चुका है इस मौके पर वर्सान अगरने अपने विचारों को पत्रकारों के मादम से गौ सेवा और आज जो आवारा गावेव पर हो रहे अत्या चारों के प्रती आम जन को जिमेदार बताते हुए गौ सेवा करने और पालने की बात कई है करना मादी वादी वंदनमा आदमा अधित है पोटो मारा पोटो उसले देखा रही है यह तुमारी बात क्या जवाब दो कैसे गोला तुमारी बात मेरे समझ में नहीं तुम जा करना चाहते हो कि दाना में ये गोवर्दन उठा सकते हैं उस गाए के दूसे बनाव माखन चोरी करके खाकरके और जो कालिया पर नत्य कर सकते है तो विचार कीजिए आपके बच्चों के अंदर उस गाए के दूसरे और गाय के घिसे कितना स्वास्त मिल सकता है तब बच्चा बनेगा आप बनेंगे करणपती वो ये गाय माता का संदेश हर घर में गाय हो हर परिवार में गाय हो और शहर के लोग गाय का पालन ना कर सके तो अपने आसपास की गोशालाओं को समर्द बनाए केवल ग की धर माता की यह यहाट और के चेतू नाडी का प्राउधान बताया गया है कि उससे प्सक्रिंट नामा के कपदार्थ बनता है जिससे दूद होता है इसकी शुदक्षा के लिए उससे अपना जो बता है कि आज तोड़ पती होगी अभी नहीं को सब्सक्राइब करोड़ पर चोड़ रहे हैं आज देखिये ना इस गाउं से उस गाउं भगाई जा रही है इतनी कोशला होने के बावजुद भी भगाये जा रहे हैं रात में हम देखते हैं हम लोग सोते हैं और इदर से उदर ट्रांसपर होती है भागती रहती है तो यह गलत है इस किसानों को भी इस बाल में सोचना चाहिए किसानों की तो माँ है गाय माता वो तो अपने खेद में घर में उसे पाल सकते हैं, गाय के गोबर से घात बनती है, गोमुत्र से निरोगी होता है, इनसान गाय का दूद, गी, इस सब चीजे इनका प्रतिफल बहुत जरूरी है, प्रत्य विक्तित के बाद पहुंचनी चाहिए कि गाय घर में रखेंगे, हमारी काया निरोगी होगी, काया निरोगी होगी, तो गाय बनाएगी करणपती, यह है उसका उद्देश. पहुंचता है, तो पूरे चेतर से गाय को इखटी करके माँ पहुचा दिया जाता है, कि भैया हमारे यहां बहुत गाय है, और जैसे कि यहां नंदर आज गोशाला चल रहे है, इस गोशाला के अंदर 600 गाय है, और सभी की स्थती अच्छी है, हम लोग देख रहे हैं, यहा कि गोशाला के लोगों को साल भरतक चारे और भूसे के लिए भटकना नहीं पड़ता है, मतलब यहां कुछ अच्छा हो रहा होगा, तभी तो लोग दान दे रहे हैं, तो एसी गोशाला हो, घर में गाय हो, गाय सुरक्षित रहेगी, हम सुरक्षित रहेंगे, एसी कोरोना सभी पत्रकारों के लिए और सभी लोगों के लिए बहुत बहुत शुपकामना है, घंटनत्र दिवस zum. हम राश्ट्र की जजेकार करते हैं पर वो एक दिन का पिवार नहीं है आज मैं एक बात पत्रकारों के माध्यम से कहना जाऊंगी क्योंकि इंटर्वी बहुत लोग देखेंगे आज आपने इस जंडे को सजाया होगा हमने भी सजाया है आज आपने इसका मान रखा है कल करपि माता के संबान का भी अधिकार नहीं है तो अपने देश का संबान करें गोमाता का संबान करें राश्ट्र का संबान करें धर्म का संबान करें धर्म गोमाता राश्ट्र आपका संबान करेंगा जै हिन जै भारत कर गाहात जोड़के पाहात थे कर गौँड़के काहात तेरे आर्ची कर गौणिया तेरे आर्ची सारा जदोस अरे गाहात जोड़के स्री राद है कर दो कर दो कर दो कर दो